अध्याए एक, बहुपद, पॉलिनोमियल्स, परिचे, इंट्रोड़क्शन, व्यन्जकों, 2x धन 3, 3x का वर्ग धन 7x रिंड 2, x का वर्ग रिंड 1 बटे 2x धन 3, y की घात 3, रिंड वर्ग मुल 2, y का वर्ग धन 3y, रिंड 7. इस प्रकार के व्यन्जग बहुपद होते हैं बहुपदों पर संक्रियाएं जोड़ना, घटाना और गुना करना आपने कक्षा 9 में सीखा है बहुपदों के जोड़ने, घटाने और गुना करने के उन तरीकों को एक बार फिर देखते हैं प्रश्न एक एकज़न तीन वा एकज़न चार को जोड़िए हल एकज़न तीन वा एकज़न चार को चार का जोड़ अर्थात एकज़न तीन धन एकज़न चार इसे हम कोश्टक में लिखेंगे बराबर कोश्टक खुलने पर एकज़न तीन धन एकज़न चार बराबर एकस को एक साथ लिखने पर एकस धन एकस और संख्याओ को एक साथ लिखने पर तीन धन चार बराबर एकस धन एकस बराबर दो एकस धन तीन धन चार बराबर साथ यहां इसका हल होगा प्रश्ण दो बहुपद दो एक्स की घाद दो धन तीन एक्स धन पाँच में एक्स की घाद दो धन एक्स रिन दो को घटाईए हल दो एक्स की घाद दो धन तीन एक्स धन पाँच में एक्स की घाद दो धन एक्स रिन दो को घटाना है अर्थात 2x की घात 2, धन 3x, धन 5 इसे हम पहले कोश्टक में लेंगे रिन दूसरे कोश्टक में x की घात 2, धन 1, रिन 2 सबसे पहले हम यहां कोश्टक को खोलेंगे तो हमें प्राप्त होंगा 2x की घात 2, धन 3x, धन 5 दूसरे कोश्टक के सामने रिन का चिन लगा है जब हम कोश्टक को खोलेंगे तो रिन का गुणा होंगा x की घात 2 के सामने धन है तो रिन गुणित धन रिन x की घात 2 रिण गुडित धन रिण एक्स और रिण गुडित रिण धन दो बराबर दो एक्स की घाद दो इसके साथ में रिण एक्स की घाद दो है तो इसे हम साथ में लिखेंगे एक्स की घाद दो धन तीन एक्स इसके साथ में रिण एक्स यह अपन साथ लिखेंगे फिर संख्या धन 5 धन 2 बराबर 2x की घाद 2 रिण 1x की घाद 2 को जब हम घटाएंगे तो हमें x की घाद 2 प्राप्त होंगा धन 3x में से रिण x को घटाएंगे तो हमें 2x मिलेंगा धन 5 धन 2 बराबर 7 इस तरह से बहुपदों को घटाने पर हमें प्राप्त हुआ x की घाद 2 धन 2x धन 7 या इस प्रश्न का हल है प्रश्न 3 x धन 5 में x रिण 7 का गुणा कीजिए हल x धन 5 इसे कोश्टक में रिखेंगे और दूसरे कोश्टक में x धन 7 इसे हमें गुणा करना है गुणा करने के लिए पहले कोष्टक का पहला पद X को हम दूसरे कोष्टक से गुणा करने के लिए दूसरा कोष्टक सामने लिखेंगे X जिन साथ फिर पहले कोष्टक का दूसरा पद धन पांच लेंगे और फिर दूसरा कोष्टक फिर से लिखेंगे बराबर जब हम इसका कोश्टक को खोलेंगे तो X का जो है X से गुणा होंगा तो X को X से गुणा करने पर हमें प्राप्त होंगा X की हाथ 2 रिण X को 7 से गुणा करेंगे तो 7X धन 5 को X से गुणा करने पर 5X और धन को रिण से जब धन 5 रिण 7 से गुणा होंगा तो धन गुणित रिन और पांच सत्य पैंतिस अब यहाँ पे फिर से एक्स की घाद दो लेंगे और रिन साथ एक्स धन पांच एक्स का जो योग है वो हमें प्राप्त होगा रिन दो एक्स और रिन पैंतिस इस तरह से इनका गुणा है करके देखें पहला बहुपदों दो एक्स और नो को जोड़िए दूसरा बहुपद तीन एक्स का वर्ग धन दो एक्स और नो को घटाएए तीसरा बहुपदों X का वर्ग धन 2X रिंड 3 व X का वर्ग धन X रिंड 2 को गुणा कीजे